एक तरफ बिहार मे कोरोना बेकाबू होता जा रहा है, वहीं कुदरत की मार से आधा बिहार बाढ़ की चपेट में है। वहीं कटिहार में कोसी और गंगा नदी भी उफान पर है। उफानाई नदियों में बढ़ते जलस्तर ने लोगों की दिक्कतें और बढ़ा दी। बता दें कि कुर्सेला दियारा क्षेत्र के बाघमारा,बालू टोला, पत्थर टोला, चाय टोला जैसे दर्जनों गांव में बाढ़ ने दस्तक दी है। काफी दिनों से कमर भर खड़े पानी से सरकार की तरफ से नाव की सुविधा भी नहीं मिली है। लोग सरकारी नाव की सुविधा नहीं होने से निजी नाव के सहारे जान जोखिम में डालकर नदी पार करने को मजबूर है। लोग प्रशासन से मदद की गुहार लगा रहे हैं।
पानी का भी स्थिति बहुत गंभीर चल रहा है।
गंगा का लगभग जल स्तर क्या पानी बढ़ रहा है कि डेली?
बढ़ रहा है पानी, काफ़ी काफ़ी बढ़ रहा है पानी। एक दिन में लमसम एक बित्ता, पौने पौने हाथ यही बढ़ रहा है। और किसान का जो है ना अभी बहुत दिक्कत चल रहा है,
फसल वगैरह तो दिराक पर का सारा डूब गया होगा,
डूब गया पूरा फसल।
घरों वरों में पानी होगा।
अभी तो उतना घर में नहीं गया, मैं घर में भी, भी दस बीस घर में भी पानी चला गया है।
ये स्थिति अगर यही रहा पानी बढ़ने का तो घर में पानी घुस सकता है।
किसान नहीं घुस तो जाएगा, ऐसा बात नहीं, घुस घुसेगा नहीं, घुस तो जाएगा, क्योंकि हम लोग पानी का नदी के किनारा हम लोग रहते हैं, बाल बच्चा लेकर रहते हैं, माँ बाप है, बहन है, सभी लोग हम लोग उसी जगह पानी का किनारा हम लोग अपना ज़िंदगी गुदस करते हैं किसी तरीका से। हमारे बरारी विधानसभा के जो नीरज यादव थे वो भी बोले थे 2019 में कि दो नाविक देंगे गोबराही घाट में, अभी तक कोई चीज़ नहीं मिला है, नहीं जनता को अभी तक कुछ नहीं मिला है।
अभी तक मिला नहीं है। ये आप लोग कहाँ से आ रहे हैं नाव से भी?
हम लोग हम लोग आ रहे गोबराही दियारा से, नहीं प्राइवेट नाव है, हम लोगों को किसानी का नाव है, नहीं सरकारी नाव अभी एक भी नहीं मिला है।
ये क्या सरकारी नाव है कि सरकारी नाव नहीं मिला? तब तो ये खुद का डीजल वगैरह जलता होगा।
खुद ही अपना पॉकेट से देते हैं किसान लोग।
कितना कितना खर्चा पड़ जाता है आने जाने में?
आने जाने में लमसम दोनों बगल एक आदमी का लग जाता है बीस रुपया पर डे, एक आदमी का लगता है।
एक आदमी पे बीस रुपया डेली लगता है,
एक एक आदमी का एक आदमी का एक तरफ से लगता है दस रुपया, फिर एक तरफ से लगता है दस रुपया, दोनों मिला के बीस रुपया होता है पर डे का।
लगभग बीस रुपया डेली का पड़ जाता है आप लोगों को।
ए, ए, एक इंसान का खर्च होता है।
इस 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 लॉकडाउन में भी इस लॉकडाउन में भी जो है कि यानी कि
हाँ, हम लोग लॉकडाउन में भी फिर नहीं आएंगे तो फिर हम लोगों का राशन पानी जो है ना पूरा सामान हम लोगों का यहीं कुर्सेला मार्केट हम लोगों को करने के लिए पड़ता है। शादी विवाह जो।
यानी कि पानी
परेशानी यही है, दीरा भीठा में हम लोग जो रहते हैं तो दीरा में रहते हैं तो खाना तो जाता है भीठा से, तो हम लोग को यही होता है कि टाइमली नाव नहीं मिलता है, इसलिए प्राइवेट नाव है उसको पेट भरेगा तब न आएगा, इसलिए थोड़ा दिक्कत।
जी। जी।
अब अभी जो नाव खुलेगा हम लोग आठ बजे नौ बजे रात के पहुंचेंगे, कौन काम करेंगे, गाय है भैंस है माल है,
तो अंचल के तरफ से नाव वगैरह नहीं मिला है?
अभी कुछ नहीं मिला है,
तो बाहर ये जो पानी कितना दिन हो गया आया हुआ? लगभग महीना लग गया, लेकिन तो उससे नाव नहीं मिला है।
महीना लगने लगा। नहीं।